नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with D K में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि जब NCF दो हज़ार पाँच और RTE Act दो हज़ार नौ के वन लाइनर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद आपको एक टेस्ट मिलेगा जिसमें लगभग सत्तर से अस्सी प्रश्न होंगे और वो वादा आज हम कंप्लीट कर रहे हैं, यानी कि आज आपके सामने सत्तर प्रश्न होंगे NCF दो हज़ार पाँच के और आरटीई दो हज़ार नौ के, दोनों के कंप्लीट आपको सत्तर प्रश्न मिलेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है, यदि आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहे हैं तो एक वीडियो यहाँ पर आपको NCF दो हज़ार पाँच का मिलेगा जिसमें टॉप सत्तर प्रश्न लिए हैं, वन लाइनर क्वेश्चन है। और दूसरा वीडियो RTE Act दो हज़ार नौ पे लिया गया है जिसमें टॉप पचास प्रश्न, यानी कि दोनों वीडियो यदि आपने अभी तक कंप्लीट वॉच नहीं किए हैं तो जाकर देख लीजिएगा, उसके बाद आपको इस वीडियो को देखना है। और भी अलग से इसमें प्रश्न ऐड किए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको कंप्लीट वॉच करना है और बताना है कि इन सत्तर प्रश्नों में आपको कितने नंबर आए। जैसा कि हम आपसे जो वादा करते हैं वो कंप्लीट करते हैं यानी कि निभाते हैं, वैसा आपको भी एक वादा करना है कि इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी आपके पास में ग्रुप है उन सबको इस वीडियो को शेयर करना है उन सब ग्रुप में, और चैनल को जितने भी व्यक्ति देख रहे हैं, जितने भी विद्यार्थी देख रहे हैं, सभी को बिना सब्सक्राइब करें नहीं जाना है। ये एक वादा आपको मुझसे करना है। तो यहाँ पर सत्तर प्रश्न मिलेंगे, ज़्यादा समय नहीं लूँगा। प्रश्न पढ़ेंगे, चार विकल्प पढ़ेंगे और डायरेक्ट आप, आपको आंसर बता देंगे। उस समय में यदि आप आंसर नहीं लगा पा रहे, नहीं समझ पा रहे हैं तो वीडियो को पोस्ट कर लीजिएगा जैसे ही प्रश्न आए, और अच्छे से इत्मीनान से पढ़िएगा। उसके बाद आंसर अपनी कॉपी में या फिर कमेंट्स के माध्यम से भी दे सकते हैं। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम किस वर्ष लागू किया गया था? यहाँ पर जो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम है इसके बारे में पूछा गया है, किस वर्ष लागू किया गया था? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ चौरासी में या फिर दो हज़ार में। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ चौरासी। याद रखिएगा, जिला प्राथमिक शिक्षा जो कार्यक्रम है दोस्तों ये उन्नीस सौ चौरा उन्नीस सौ चौरानवे वर्ष में लागू किया गया था जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। दूसरा प्रश्न, शिक्षण में किसने पांच औपचारिक पद दिए? यहाँ पर आपको प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। शिक्षण में किसने पांच औपचारिक पद दिए हैं बताना है। हर्बर्ट ने, जॉन डीवी ने, स्किनर ने या फिर पेस्टालोजी ने। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा हर्बर्ट ने। याद रखिएगा, शिक्षण में जो पांच औपचारिक पद दिए हैं वो हर्बर्ट के द्वारा दिए गए हैं। तीसरा प्रश्न, शिक्षा का अधिकार उद्घोषित हुआ। यहाँ पर देखिए पूछा क्या गया है, जो शिक्षा का अधिकार है वो कब उद्घोषित हुआ है? दो हज़ार सात में, दो हज़ार आठ में, दो हज़ार नौ में या फिर दो हज़ार दस में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न को आपको अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद आंसर देना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा दो हज़ार नौ में। याद रखिएगा, शिक्षा का अधिकार कब उद्घोषित हुआ था? तो ये दो हज़ार नौ में उद्घोषित हुआ था।
राष्ट्रीय पाठ्यचर्या दो हज़ार पाँच यानी कि N C F के N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार अध्यापक की भूमिका किस प्रकार की होगी। यहाँ पर देखिए दो हज़ार पाँच के अनुसार बताना है आपको कि अध्यापक की भूमिका किस प्रकार की होगी। शैक्षिक लक्ष्यों की प्राप्ति, शिक्षक प्रक्रिया को प्रभावी बनाना, प्रभावी मूल्यांकन या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, जिस समय में मैं आंसर बता रहा हूँ उसमें आप यदि आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को जरूर पोस्ट कर लीजिएगा और आंसर अपनी कॉपी में या फिर कमेंट्स के माध्यम से जरूर दीजिएगा। N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार अध्यापक की भूमिका शैक्षिक लक्ष्यों की प्राप्ति करना, शिक्षक प्रक्रिया को प्रभावी बनाना और प्रभावी मूल्यांकन, ये तीनों ही N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार अध्यापक की भूमिका होगी। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा बालकों का अधिकार दो हज़ार नौ के अंतर्गत किसी भी अध्यापक को निम्न में से किस कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता। यहाँ पर देखिए अध्यापक के बारे में पूछा गया कि इनको कौन से कार्य के लिए नहीं लगाया जा सकता। यहाँ पर R T E Act दो हज़ार नौ के अनुसार पूछा गया है, दस वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना में, आपदा राहत कार्य में, चुनाव संबंधी कार्य में या फिर पल्स पोलियो कार्यक्रम में। तो यहाँ पर देखिए अध्यापक को आप पल्स पोलियो कार्यक्रम में नहीं लगा सकते, जो कार्य है इसमें इनको नहीं लगाया जा सकता। दस वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना भी अध्यापक करते हैं, आपदा राहत में भी इनको लगाया जा सकता है और चुनाव संबंधी कार्य में भी अध्यापक को लगाया जा सकता है यहाँ पर R T E Act दो हज़ार नौ के अनुसार। लेकिन पल्स पोलियो कार्यक्रम में इनको नहीं लगाया जा सकता, ये कार्य ये नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला होगा। छठा प्रश्न है, भारत का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, यहाँ मत किस आयोग का है। यहाँ पर जो मत दिया गया है ये किस आयोग के द्वारा दिया गया है बताना है। मुदालियर आयोग, सेंडलर आयोग, डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग या फिर कोठारी शिक्षा आयोग। काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको आंसर बताना है। तो यहाँ पर आपने आंसर बता दिया होगा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कोठारी शिक्षा आयोग। याद रखिएगा, भारत का भविष्य उसकी कक्षाओं में निर्मित हो रहा है, यह मत कोठारी शिक्षा आयोग का मत है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं। जैसा कि यदि आपने फर्स्ट वीडियो देखा होगा N C F दो हज़ार पाँच का, सॉरी R T E Act दो हज़ार नौ का, तो उसमें हमने प्रति सप्ताह, प्रतिदिन, प्रतिवर्ष जितने भी घंटे निर्धारित किए उनके बारे में बता चुके हैं। तो यदि आपने उस वीडियो को देखा होगा तो यहाँ पर डायरेक्ट आप आंसर लगा सकते हैं कि पैंतालीस घंटे। R T Act दो हज़ार नौ में एक अध्यापक के लिए जो न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं वो पैंतालीस घंटे किए गए हैं। कितने? पैंतालीस घंटे।
आठवां प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद शिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है? अनुच्छेद उन्नीस, बीस, इक्कीस ए या फिर अनुच्छेद बत्तीस। यदि आपने इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किया है तो डायरेक्ट आप आंसर लगा सकते हैं अनुच्छेद इक्कीस ए। याद रखिएगा, भारत के संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए शिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। क्या उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता नहीं है पूछा गया है। विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, अस्पष्टता या फिर भेदता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा अस्पष्टता। याद रखिएगा, ये उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता नहीं होगी। विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता और वैधता ये तीनों ही उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता है, ना कि अस्पष्टता। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। दसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं? यहाँ पर देखिए, मूल्यांकन के जो त्रिकोण का भाग नहीं है उसके बारे में आपको बताना है। शैक्षिक उद्देश्य है, मूल्यांकन है, शिक्षण अनुभव है या फिर अधिगम अनुभव है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा शिक्षण अनुभव। याद रखिएगा, मूल्यांकन के त्रिकोण के अंतर्गत शैक्षिक उद्देश्य, मूल्यांकन और अधिगम अनुभव आता है, ना कि शिक्षण अनुभव। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला होगा। अगला प्रश्न है, छह से चौदह वर्ष पाठचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्नलिखित में से किस सुधार को सुझाया गया है? यहाँ पर देखिए, N C F दो हज़ार पाँच के अंतर्गत पूछा गया है कि परीक्षा सुधारों में निम्नलिखित में से किस सुधार को सुझाया गया है। खुली पुस्तक परीक्षा, सतत या निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन, सामूहिक कार्य मूल्यांकन या फिर इनमें से सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा खुली पुस्तक परीक्षा, सतत या निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन और सामूहिक कार्य मूल्यांकन, इनको सुझाया गया है N C F दो हज़ार पाँच के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर इनमें से सभी होगा। अगला प्रश्न है, छात्रों की गृह कार्य दिया जाना चाहिए। छात्रों को लिखा हुआ ध्यान दीजिएगा, छात्रों को गृह कार्य दिया जाना चाहिए ज्यादा, कम, अनुचित या फिर संतुलित। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा संतुलित। जो छात्रों को गृह कार्य दिया जाना चाहिए वो संतुलित रूप में दिया जाना चाहिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर फोर्थ वाला होगा। चलिए तेरहवां प्रश्न है, नामांकन बढ़ाने, उनकी उपस्थिति बनाए रखने एवं बच्चों का पोषण स्तर सुधारने हेतु प्राथमिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम कब शुरू किया गया? यहाँ पर आपको बताना है जो राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम है इसकी शुरुआत कब की गई थी, इसे कब शुरू किया गया था? चार जून दो हज़ार पाँच में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में, दो अक्टूबर दो हज़ार पाँच में या फिर छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
I am P प्रश्न है तो ध्यान दीजिएगा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में। याद रखिएगा, नामांकन बढ़ाने, उनकी उपस्थिति बनाए रखने एवं बच्चों का पोषण स्तर सुधारने हेतु जो प्राथमिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषण सहयोग कार्यक्रम है, इसकी शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ में एक अध्यापक को निम्नलिखित में दायित्व पूरा करना होगा। कौन से दायित्व पूरा करना होगा? विद्यालय में नियमित रूप से उपस्थित होना होगा, पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा, संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा, या फिर इनमें से सभी। सरल सा प्रश्न है, क्यूज के तौर पर आपको इसका आंसर कमेंट्स के माध्यम से बताना है कि पंद्रहवें प्रश्न का आंसर क्या होगा। आपको पंद्रह प्रश्न डालना है कमेंट्स में और इसका आंसर ए, बी, सी या फिर डी में आंसर देना है, कमेंट्स के माध्यम से दीजिएगा। वहीं पर मैं आपको बताऊंगा कि आपने सही आंसर दिया है या फिर गलत, तो कमेंट्स के माध्यम से इसका आंसर जरूर दीजिएगा। सोलह प्रश्न है, आरटीई कानून के अंतर्गत हर निजी विद्यालय को कितने प्रतिशत गरीब बच्चों को प्रवेश देना होगा? काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। पच्चीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या फिर तीस प्रतिशत। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा पच्चीस प्रतिशत। याद रखिएगा, आरटीई कानून के अंतर्गत हर निजी विद्यालय को पच्चीस प्रतिशत गरीब बच्चों को प्रवेश देना होगा। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, आरटीई का कानून बना है उन आय वर्ग के बच्चों के लिए जो है, यहाँ पर आपको बताना है कितने से कितने वर्ष के बच्चों के लिए जो आरटीई कानून है वो कितने से कितने वर्ष के बच्चों के लिए बना है। छह से चौदह, पाँच से दस, तीन से पाँच या फिर दस से बीस वर्ष। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए आरटीई कानून बना है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद शिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है? तो इसका आंसर मैं आपको बता चुका हूं, अनुच्छेद इक्कीस ए है, याद रखिएगा। तीसरा वाला विकल्प सही होगा। भारत के संविधान में अनुच्छेद इक्कीस ए शिक्षा के अधिकार का प्रावधान करता है। रिपीटेड प्रश्न है अठारहवां। अगला प्रश्न है, RTE Act दो हज़ार नौ के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों को प्रति सप्ताह कुल कितने घंटे की योजना बनाकर कार्य करना चाहिए? तीस घंटे, पैंतालीस घंटे, बयालीस घंटे या फिर पचास घंटे। प्रश्न को थोड़ा सा घुमा दिया गया है, लेकिन आपका आंसर क्या होगा? पैंतालीस घंटे ही होगा। RTE Act दो हज़ार नौ के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों को प्रति सप्ताह कुल कितने घंटे की योजना बनाकर कार्य करना होगा? तो पैंतालीस घंटे की योजना बनाकर कार्य करना होगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ लागू नहीं होता है निःशक्त बच्चों के लिए, छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए, चौदह से अठारह वर्ष के आयु के बच्चों के लिए या फिर बच्चों की नियमित उपस्थिति के लिए। तो यहाँ पर ये जो चौदह से अठारह वर्ष के आयु के जो बच्चे होते हैं उनके लिए शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ नहीं लागू होता है। निःशक्त बच्चे, साथ में छह से चौदह वर्ष आयु के बच्चे और बच्चों की नियमित उपस्थिति, इन तीनों के लिए लागू होता है दो हज़ार नौ शिक्षा का अधिकार अधिनियम या फिर RTE Act दो हज़ार नौ, इन तीनों के लिए लागू होता है, ना कि चौदह से अठारह वर्ष के आयु के बच्चों के लिए। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा।
अगला प्रश्न है, NCF दो हज़ार पाँच के द्वारा प्रतिपादित मुख्य बदलाव है। यहाँ पर देखिए कौन से बदलाव किए गए हैं NCF दो हज़ार पाँच के द्वारा। अध्यापक की जांच पड़ताल के साथ सीखना, कक्षा कक्ष में सीखना, किताबों में से सीखना या फिर विस्तृत सामाजिक संदर्भ में सीखना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विस्तृत सामाजिक संदर्भ में सीखना। ये मुख्य बदलाव किए गए हैं NCF दो हज़ार पाँच के द्वारा। अगला प्रश्न है, एक परीक्षण तैयार करने के बाद एक शिक्षक प्राप्तांकों की निरंतरता को जांचने के लिए एक ही आयु वर्ग के बच्चों पर प्रसारित करता है, वह निम्न को जांचना चाह रहा है: वैधता को, विश्वसनीयता को, वस्तुनिष्ठता को या फिर उपयोगिता को। बताइए यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा वस्तुनिष्ठता को। यहाँ पर वह किसका जांचना चाह रहा है? वस्तुनिष्ठता को जांचना चाह रहा है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, एक बालक को वस्तुओं को देखने में कुछ समस्या है, उसका दाखिला NCF दो हज़ार पाँच के आधार पर किस विद्यालय में होना चाहिए? यहाँ पर देखिए एक बालक है जो वस्तुओं को देखने में कुछ उसको समस्या हो रही है, तो NCF दो हज़ार पाँच के आधार पर उसे किस विद्यालय में दाखिला करना चाहिए या फिर होना चाहिए? नियमित विद्यालय में, विशिष्ट विद्यालय में, समावेशी विद्यालय में या फिर एकीकृत विद्यालय में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा समावेशी विद्यालय में। यहाँ पर देखिए जो एक बालक को वस्तुओं को देखने में कुछ समस्या है उसका दाखिला NCF दो हज़ार पाँच के आधार पर समावेशी विद्यालय में होना चाहिए। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, क्रियात्मक अनुसंधान का केंद्र बिंदु। यहाँ पर देखिए क्रियात्मक अनुसंधान का केंद्र बिंदु क्या है, इसके बारे में बताना है। क्षेत्र अध्ययन हेतु परिकना परीक्षण परिकल्पना में नवीनता, विधि को सामान्यीकृत करना या फिर संदर्भगत समयबद्ध अनुसंधान। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा संदर्भगत समयबद्ध अनुसंधान। याद रखिएगा क्रियात्मक अनुसंधान का जो केंद्र बिंदु होगा वो संदर्भगत समयबद्ध अनुसंधान होगा। यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अच्छे प्रश्न पत्र की विशेषता नहीं हो सकती? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। एक अच्छे प्रश्न पत्र की विशेषता कौन सी नहीं हो सकती, इसके बारे में आपको बताना है। विषय वस्तु की सभी इकाइयों का समावेश होना, सभी प्रश्न विशिष्ट उद्देश्यों का मापन करने वाले होना, प्रश्न सरलता से कठिनता की ओर होना या फिर विषय के विभिन्न क्षेत्रों में चयन संबंधी छूट कम से कम होना। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सी विशेषता नहीं हो सकती एक अच्छे प्रश्न पत्र की। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विषय के विभिन्न क्षेत्रों में चयन संबंधी छूट कम से कम होना, ये एक अच्छे प्रश्न पत्र की विशेषता नहीं हो सकती। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा।
अगला प्रश्न है, शिक्षण करते समय अध्यापक को ध्यान नहीं रखना चाहिए। किसका ध्यान नहीं रखना चाहिए? छात्र केंद्रित शिक्षण का, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का, जातिगत भेदभाव का, या फिर बालकों की सीखने की जाति का। तो यहाँ पर देखिए जातिगत भेदभाव का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। जब शिक्षण करते समय अध्यापक को किस बात का ध्यान नहीं रखना चाहिए? तो जातिगत भेदभाव का ध्यान नहीं रखना चाहिए। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। इनमें से कौन पाठ्यचर्या NCF दो हज़ार पाँच का मार्गदर्शी सिद्धांत नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना। यदि आपने प्रश्न को ध्यान से पढ़ा, साथ में चार विकल्पों को ध्यान से पढ़ा, तो आसानी से आप आंसर दे सकते हैं। NCF दो हज़ार पाँच का मार्गदर्शी सिद्धांत कौन सा नहीं है? ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना, पढ़ाई को रटन प्रणाली से मुक्त कराना, अंग्रेजी भाषा में शिक्षा देना, या फिर बच्चों को चहुमुखी विकास के अवसर उपलब्ध कराना। तो यहाँ पर देखिए अंग्रेजी भाषा में शिक्षा देना, यहाँ पर NCF दो हज़ार पाँच में थ्री फार्मूला दिया था भाषा का, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी जो मातृभाषा बोली जाती है वहाँ की, उसमें आप शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं कि अंग्रेजी भाषा में ही शिक्षा दें। तो ये NCF दो हज़ार पाँच का मार्गदर्शी सिद्धांत नहीं होगा। तो तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच दस्तावेज में भाषा के लिए निहित है। एक भाषा, द्विभाषा, तीन भाषा या फिर बहुभाषा। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कितनी भाषा निहित है? तीन भाषा। जैसा कि मैंने आपको बताया हिंदी, अंग्रेजी और मातृभाषा, ये तीन भाषा इंक्लूड है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच दस्तावेज में। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? तीसरा वाला। चलिए अगला प्रश्न है, आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए रिक्त स्थान के प्रति सचेत होना चाहिए। किसके प्रति सचेत होना चाहिए इसके बारे में आपको बताना है। चारों विकल्पों को आपको ध्यान से पढ़ना है। बड़े विकल्प नहीं पढ़ूंगा, डायरेक्टली आंसर बताऊंगा। वीडियो को पुश कर लीजिएगा और इसका आंसर आप आसानी से कमेंट्स के माध्यम से या फिर कॉपी में लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए आ, किसके प्रति सचेत होना चाहिए? तो ये शैक्षिक और सहशैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थी के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विविध तरीकों का प्रयोग करने के लिए प्रति इसके प्रति सचेत होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला होगा। NCF दो हज़ार पाँच में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य, यहाँ पर देखिए NCF दो हज़ार पाँच में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का जो उद्देश्य है उसके बारे में आपको बताना है। सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना, छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना, केवल पहला सही है या फिर दोनों सही है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना। याद रखिएगा NCF दो हज़ार पाँच में कला शिक्षा को विद्यालय से जोड़ने का उद्देश्य होगा छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा।
रिक्त स्थान में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है। निर्माणात्मक मूल्यांकन में, योगात्मक मूल्यांकन में, निदानात्मक मूल्यांकन में या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा योगात्मक मूल्यांकन में। याद रखिएगा, योगात्मक मूल्यांकन में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है। यदि आपने बी विकल्प चुना हुआ तो एक नंबर जोड़ लीजिएगा। तो यहाँ पर बत्तीसवां प्रश्न है, एक विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है, यह मापने हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण उपयुक्त है? उपलब्धि परीक्षण, अभिवृत्ति परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण या फिर परीक्षण एवं पुनः परीक्षण। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उपलब्धि परीक्षण। याद रखिएगा, एक विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है यह मापने हेतु उपलब्धि परीक्षण उपयुक्त है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। यदि आप जो मैं उत्तर बता रहा हूँ वो यदि आप अपनी कॉपी में या फिर कमेंट्स के माध्यम से दे रहे हैं तो आप एक एक नंबर जोड़ते चलिएगा, मैं बार बार नहीं बताऊंगा। तो अगला प्रश्न है, मूक एवं बधिरों की बुद्धिमत्ता का परीक्षण होता है किसके द्वारा होता है? मौखिक बुद्धिमत्ता परीक्षण द्वारा होता है, अमौखिक बुद्धिमत्ता परीक्षण द्वारा होता है, निष्पत्ति परीक्षण के द्वारा होता है या फिर दो अथवा तीन के द्वारा होता है। तो यहाँ पर जो मूक एवं बधिरों की बुद्धिमत्ता का जो परीक्षण होता है वो अमौखिक बुद्धिमत्ता परीक्षण द्वारा साथ में निष्पत्ति परीक्षण के द्वारा होता है। तो यहाँ पर दो अथवा तीन आपका राइट आंसर होगा, यानी कि फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे ध्यान में रखकर अधिगम उद्देश्यों का निर्धारण किया जाना चाहिए? पाठचर्या, शिक्षक रुचि, बालक की आवश्यकता या फिर सामाजिक आवश्यकता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बालक की आवश्यकता। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, बालक की आवश्यकता को ध्यान में रखकर अधिगम उद्देश्यों का निर्धारण किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकतालीस व छियालीस, याद रखिएगा इकतालीस व छियालीस किसके कल्याण से संबंधित है? आर्थिक रूप से पिछड़े व्यक्ति से, विकलांग व्यक्तियों से, धार्मिक रूप से पिछड़े व्यक्तियों से या फिर क्षेत्रीय रूप से पिछड़े व्यक्तियों से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जो अनुच्छेद इकतालीस व छियालीस किसके कल्याण से संबंधित है? तो ये आर्थिक रूप से पिछड़े व्यक्तियों से संबंधित है अनुच्छेद इकतालीस व छियालीस। याद रखिएगा, पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किसके लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है? यहाँ पर प्रश्न फिर से दोहराते हैं, भारत के संविधान में किसके लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है? सभी छात्रों के लिए नहीं है, सभी छात्रों के लिए, चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए, सभी छात्र व प्रौढ़ों के लिए या फिर सभी नागरिकों के लिए। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए। याद रखिएगा, भारत के संविधान में जो निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है वो चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए है, याद रखिएगा सभी छात्रों के लिए नहीं है। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर बी वाला होगा।
अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ लागू हो गया था, कब हुआ था? यहाँ पर ध्यान देना है, क्या पूछा गया है, कब लागू हुआ था। थोड़ी देर पहले कब उद्घोषित हुआ था पूछा गया था, यहाँ पर पूछा गया है कब लागू हुआ था, ये आपको ध्यान देना है। पूछा क्या गया है, एक अप्रैल दो हज़ार नौ, एक अप्रैल दो हज़ार दस, एक अप्रैल दो हज़ार ग्यारह या फिर एक अप्रैल दो हज़ार आठ। तो यहाँ पर शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ ये लागू हुआ था एक अप्रैल दो हज़ार दस को। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है और बच्चे कंफ्यूज होकर वहां पर दो हज़ार नौ आंसर लगाकर आ जाते हैं, जो कि गलत होगा। आपका राइट आंसर होगा एक अप्रैल दो हज़ार दस। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ एक अप्रैल दो हज़ार दस को लागू हो गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार के तहत प्राथमिक कक्षा में शिक्षक छात्र अनुपात है। यहाँ पर देखिए, मैंने आपको बताया था, वहाँ पर ध्यान के देना है किसमें पूछा गया है, प्राथमिक स्तर पर पूछा गया है, उच्च प्राथमिक स्तर पर पूछा गया है, दोनों में ध्यान देना है। तो यहाँ पर प्राथमिक कक्षा में शिक्षक और छात्र का अनुपात पूछा गया है। तो जैसा कि आपने वो वीडियो देखा होगा, तो यहाँ पर आसानी से आप आंसर लगा सकते हैं एक अनुपात तीस, ये प्राथमिक कक्षा के लिए है और उच्च प्राथमिक कक्षा के लिए होगा एक अनुपात पैंतीस। याद रखिएगा, प्राथमिक कक्षा के लिए एक अनुपात तीस और उच्च प्राथमिक कक्षा के लिए जो शिक्षक और छात्र का अनुपात होगा वो एक अनुपात पैंतीस होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा दोनों में, पहला वाला होगा एक अनुपात तीस, एक शिक्षक और तीस विद्यार्थी या फिर छात्र। याद रखिएगा। प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम कार्य दिवस, यहाँ पर देखिए प्राथमिक स्तर पर पूछा गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया उच्च प्राथमिक स्तर पर भी न्यूनतम कार्य दिवस होते हैं। तो ध्यान देना है कौन से स्तर पर पूछा गया है, तो प्राथमिक स्तर पर पूछा गया है, दो सौ है, दो सौ बीस है, एक हज़ार है या फिर आठ सौ है। तो यहाँ पर प्राथमिक स्तर पर पूछे तो आपका राइट आंसर क्या होगा, दो सौ, यानी कि पहला वाला विकल्प सही होगा। उच्च प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम कार्य दिवस पूछे तो आपका राइट आंसर क्या होगा, दो सौ बीस। याद रखिएगा, प्राथमिक स्तर पर दो सौ होगा और उच्च प्राथमिक स्तर पर दो सौ बीस न्यूनतम कार्य दिवस होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा आपका, पहला वाला। चलिए अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर शैक्षिक निर्धारित, यहाँ पर घंटे पूछा गया है। प्राथमिक स्तर पर जो घंटों की संख्या है वो कितनी है, आठ सौ है, एक हज़ार है, ग्यारह सौ है या फिर सात सौ है। जैसा कि मैंने आपको बताया किसके बारे में पूछा गया, किस स्तर के बारे में पूछा गया है वो इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर प्राथमिक स्तर के बारे में पूछा गया है तो आपका राइट आंसर होगा आठ सौ। यदि उच्च प्राथमिक स्तर के बारे में पूछे तो आपका राइट आंसर क्या होगा, एक हज़ार। थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल में आपको बता देता हूँ, लिख देता हूँ दो सौ, आठ सौ और यहाँ पर लिख देता हूँ दो सौ बीस और एक हज़ार। यहाँ पर आप इससे समझ सकते हैं ये प्राथमिक स्तर के घंटे और दिवस हैं और ये उच्च प्राथमिक स्तर के घंटे और दिवस है। याद रखिएगा जो आठ सौ है और एक हज़ार हैं ये घंटे हैं और दो सौ और दो सौ बीस क्या हैं, ये दिवस है। तो यहाँ पर इस प्रकार से भी आप इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, प्राथमिक स्तर पर जो शैक्षिक निर्धारित किया गया है घंटे वो आठ सौ किया गया है। पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक प्रश्न पत्र बनाने के बाद यह जांच करता है कि क्या प्रश्न परीक्षण के विशिष्ट उद्देश्यों की परीक्षा ले रहे हैं। यह मुख्य रूप से प्रश्न पत्र रिक्त स्थान के बारे में चिंतित है। किसके बारे में चिंतित है? संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने में प्रश्नों के प्रकार, विश्वसनीयता या फिर वैधता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करने के बारे में चिंतित है यहाँ प्रश्न पत्र। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला होगा। ध्यान दीजिएगा, सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं। यदि पहले वाले पर आपने क्लिक किया है तो आप एक नंबर मेरी तरफ से जोड़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में निम्नलिखित में से किस सुधार को सुझाया गया है? ये प्रश्न अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था, रिपीटेड प्रश्न है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा आपको पता होगा, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही बताया था। इनमें से सभी खुली पुस्तक परीक्षा, सतत एवं निरंतर सतत या फिर निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन और सामूहिक कार्य मूल्यांकन। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, कौन सा कथन है जो शिक्षण के बारे में सत्य कथन नहीं है? शिक्षण में सुधार किया जा सकता है, शिक्षण औपचारिक एवं अनौपचारिक है, शिक्षण विज्ञान के साथ कला भी है, या फिर शिक्षण अनुदेशन है। इन चारों विकल्पों के माध्यम से बताना है कि शिक्षण के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा शिक्षण अनुदेशन है। ये कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है। तो फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच के आधारभूत सिद्धांतों में निम्नलिखित में से कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, नेगेटिव प्रश्न पूछा गया है। N C F दो हज़ार पाँच के आधारभूत सिद्धांतों में इन चारों विकल्पों में से वो कौन सा भाग है जो सम्मिलित नहीं है? अच्छी बाह्य परीक्षाओं का आयोजन करना, रटने को महत्व प्रदान न करना, पुस्तकों से इतर ज्ञान प्राप्त करना या फिर ज्ञान को वास्तविक जीवन से जोड़ना। यदि प्रश्न को ध्यान से और चारों विकल्पों को ध्यान से पढ़ा होगा तो राइट आंसर आपके सामने है, अच्छी बाह्य परीक्षाओं का आयोजन करना, यहाँ भाग सम्मिलित नहीं है N C F दो हज़ार पाँच के आधारभूत सिद्धांतों में। तो यहाँ पर पहला वाला जो विकल्प होगा वो आपका सही होगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य, यहाँ पर देखिए गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य आपको बताना है N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार क्या होगा? बच्चों को अंक गणित का ज्ञान देना, बच्चों में गणित के प्रति रुचि पैदा करना, बच्चों में तार्किक चिंतन तथा सम्मान समाधान योग्यता का विकास करना या फिर बच्चों का संवेगात्मक विकास करना। तो यहाँ पर N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य पूछा गया है। तो आपका राइट आंसर होगा बच्चों में तार्किक चिंतन तथा सम्मान समाधान योग्यता का विकास करना। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है? यहाँ पर देखिए कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है छोटे शिक्षार्थियों में पूछा गया है। शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई, सुसंगत वर्तनी में कठिनाई, वर्ण एवं शब्द पहचानने में कठिनाई या फिर पठन गति और प्रवाह में कठिनाई। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई। याद रखिएगा छोटे शिक्षार्थियों में शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई का जो लक्षण है ये पठन कठिनाई का नहीं है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्न कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि आधारित है। यहाँ पर शिक्षण की खेल विधि किस पर आधारित है ये आपको बताना है। शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम सिद्धांतों पर है, शिक्षण की गतिविधियों के सिद्धांत पर है, विकास व वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर है या फिर शिक्षण के सामाजिक सिद्धांतों पर है। यहाँ पर शिक्षण की खेल विधि किस पर आधारित है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विकास व वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। याद रखिएगा शिक्षण की जो खेल विधि है ये विकास व वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ में निम्न में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? यहाँ पर आपको बताना है किस पर ध्यान नहीं दिया है। R T E Act दो हज़ार नौ में पूछा गया है। अध्यापकों को प्रशिक्षण की सुविधा प्रदान करना, घुमंतु बालकों के प्रवेश को सुनिश्चित करना, एकेडमिक कैलेंडर को निर्धारित करना या फिर चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि बालकों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ में जिस पर ध्यान नहीं दिया गया है वो चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा। इसके पहले की शिक्षा पर ध्यान दिया गया है लेकिन इसके बाद की शिक्षा पर ध्यान नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ में अनिवार्य शब्द का अर्थ, यहाँ पर देखिए अनिवार्य शब्द का अर्थ आपको बताना है। यदि आपने R T E Act दो हज़ार नौ में जो मैंने पचास प्रश्न लिए थे वो वीडियो आपने देखा होगा तो आसानी से आप इसका आंसर बता सकते हैं। वहाँ पर मैंने इसका आंसर बता दिया है। तो यहाँ पर क्यूज के तौर पर आपको इसका आंसर देना है। क्यूज नंबर क्वेश्चन नंबर उनचास लिखकर ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है, इस प्रकार से आपको कमेंट्स के माध्यम से देना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी शायद मैंने आपको क्यूज के तौर पर दिया है तो उसका आंसर भी आपको इसी प्रकार से बताना है। तो दोनों के आंसर मैं कमेंट्स के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो आपको इसका आंसर कहाँ बताना है, कमेंट्स के माध्यम से इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा, क्रियात्मक अनुसंधान मौलिक रूप से भिन्न है क्योंकि यहाँ अध्यापकों, शैक्षिक प्रबंधकों एवं प्रशासकों द्वारा किया जाता है, शोधकर्ताओं द्वारा किया जाता है जिनका विद्यालय से कोई संबंध नहीं होता, यहाँ प्रमाणीकृत उपकरणों पर आधारित होता है या फिर यहाँ न्याय न्यायदर्श पर आधारित होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा कमेंट्स के माध्यम से बताइएगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है क्रियात्मक अनुसंधान मौलिक से भिन्न है क्योंकि यहाँ अध्यापकों, शैक्षिक प्रबंधकों एवं प्रशासकों के द्वारा किया जाता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच में बहुभाषा को एक संसाधन के रूप में समर्थन दिया गया है क्योंकि यह एक तरीका है जिसमें प्रत्येक बालक सुरक्षित महसूस करे, भाषागत पृष्ठभूमि के कारण कोई भी बालक पीछे ना छूट जाए, यहाँ बालकों को अपने पर विश्वास के लिए प्रोत्साहन देगा या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। याद रखिएगा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच में बहुभाषा को एक संसाधन के रूप में समर्थन दिया गया है क्योंकि यह एक तरीका है जिसमें प्रत्येक बालक सुरक्षित महसूस करे, भाषागत पृष्ठभूमि के कारण कोई भी बालक पीछे ना छूट जाए और यहाँ बालकों को अपने पर विश्वास के लिए प्रोत्साहन देगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर उपरोक्त सभी होगा। अगला प्रश्न है, विज्ञान शिक्षण की वह विधि जिसमें विद्यार्थी को एक खोजी के रूप में कार्य करने का अवसर दिया जाता है कहलाती है। कौन सी विधि कहलाएगी? प्रयोगशाला विधि, समस्या समाधान विधि, ह्यूरिस्टिक विधि या फिर प्रायोजना विधि। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ह्यूरिस्टिक विधि। याद रखिएगा, विज्ञान शिक्षण की ह्यूरिस्टिक विधि जिसमें विद्यार्थियों को एक खोजी के रूप में कार्य करने का अवसर दिया जाता है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। जब एक छात्र गणित की समस्या को स्वयं हल कर सकता है तो शिक्षण के किस उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है? अभिवृद्धि, ज्ञान, ज्ञानोपयोग या फिर रुचि। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ज्ञानोपयोगी। याद रखिएगा, जब एक छात्र गणित की समस्या को स्वयं हल कर सकता है तो शिक्षण के वो ज्ञानोपयोगी उद्देश्य की पूर्ति कर रहा है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थी विज्ञान में चित्र बनाना सीखते हैं या नहीं, इसका पता लगाने के लिए बनाए गए प्रश्न निम्नलिखित उद्देश्य से संबंधित होंगे: ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग या फिर कौशल। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कौशल। याद रखिएगा, विद्यार्थी विज्ञान में चित्र बनाना सीखते हैं या नहीं, इसका पता लगाने के लिए बनाए गए प्रश्न कौशल उद्देश्य से संबंधित होंगे। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, आगमन विधि। आगमन विधि में छात्र अग्रसर होते हैं विशिष्ट से सामान्य की ओर, सामान्य से विशिष्ट की ओर, सामान्य से सामान्य की ओर या फिर विशिष्ट से विशिष्ट की ओर। तो यहाँ पर आगमन विधि के बारे में पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर होगा विशिष्ट से सामान्य की ओर छात्र अग्रसर होते हैं आगमन विधि में। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। निम्नांकित में से पाठ योजना का अंग नहीं है। प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। पाठ योजना का कौन सा अंग नहीं है पूछा गया है। सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य, सहायक सामग्री या फिर जांच कार्य। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा जांच कार्य। याद रखिएगा, जो जांच कार्य है ये पाठ योजना का अंग नहीं है। बाकी सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य और सहायक सामग्री ये तीनों ही पाठ योजना के अंग है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। हर्बर्ट उपागम पर आधारित गणितीय पाठ योजना का दूसरा पद। यहाँ पर देखिए दूसरा पद पूछा गया है हर्बर्ट उपागम पर आधारित गणितीय पाठ योजना का। तैयारी है, प्रस्तुतिकरण है, सामान्यकरण है या फिर व्यवहारीकरण है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा पद पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा?
प्रस्तुतिकरण। याद रखिएगा, हर्बर्ट उपागम पर आधारित गणितीय पाठ योजना का दूसरा पद प्रस्तुतिकरण होगा। तो यहाँ पर बी वाला विकल्प आपका सही होगा। N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार गणित शिक्षण होना चाहिए बाल केंद्रित, शिक्षण केंद्रित, कक्षा कक्ष केंद्रित या फिर पाठ्य पुस्तक केंद्रित। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा बाल केंद्रित। याद रखिएगा, N C F दो हज़ार पाँच के अनुसार जो गणित शिक्षण होना चाहिए वो बाल केंद्रित होना चाहिए। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अंधे बालकों की शिक्षण देने की पद्धति, यहाँ पर देखिए सरल सा प्रश्न है, आप सभी को पता होगा इसका आंसर ब्रेल लिपि होगा। अंधे बालकों की शिक्षण देने की जो पद्धति होगी वो ब्रेल लिपि होगी। कौन सा गुण वस्तुनिष्ठता परीक्षा का नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। इन चारों विकल्पों में से वो कौन सा गुण है जो वस्तुनिष्ठता परीक्षा का नहीं है? वैध है, विश्वसनीय है, संपूर्ण पाठ्यक्रम का मापन है या फिर व्यक्तिनिष्ठ है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा व्यक्तिनिष्ठ। याद रखिएगा, वस्तुनिष्ठता परीक्षा का जो गुण नहीं होगा वो व्यक्तिनिष्ठ नहीं होगा। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। छह प्रश्न पत्र में गुण होना चाहिए, किस प्रकार का गुण होना चाहिए? वैधता, विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता या फिर ये सभी। यहाँ पर प्रश्न और चारों विकल्पों को पढ़ते ही आप आंसर समझ गए होंगे कि इसमें वैधता, विश्वसनीयता और वस्तुनिष्ठता यानी कि तीनों ही गुण होने चाहिए एक अच्छे प्रश्न पत्र में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ये सभी होगा, यानी कि डी वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत। यहाँ पर देखिए पाठ्यक्रम निर्माण का सिद्धांत आपको बताना है कौन सा होगा। क्रियाशीलता का सिद्धांत, विविधता का सिद्धांत, उपयोगिता का सिद्धांत या फिर उक्त, उक्त सभी या फिर ये सभी। तो राइट आंसर आपका होगा ये सभी। क्रियाशीलता का सिद्धांत, विविधता का सिद्धांत और उपयोगिता का सिद्धांत, ये तीनों ही पाठ्यक्रम निर्माण के सिद्धांत है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, जब बच्चा सर्वप्रथम नक्शे से पढ़ता है तब नक्शा प्रोजेक्ट प्रोजेक्टर से ऊपर होना चाहिए, सतह पर पड़ा होना चाहिए, पेपर मशीन पर बना होना चाहिए या फिर विश्व का होना चाहिए, क्योंकि यह सबसे बड़ा होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जब बच्चा सर्वप्रथम नक्शे से पढ़ता है तब नक्शा प्रोजेक्टर से ऊपर होना चाहिए। किससे ऊपर होगा? प्रोजेक्टर से ऊपर होना चाहिए। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, पाठचर्या दो हज़ार पाँच के अनुसार अध्यापक के गुणों को वर्गीक वर्गीकरण किया गया है चार वर्गों में, छह वर्गों में, दो वर्गों में या फिर तीन वर्गों में। तो जितने भी वर्गों में विभाजित किया गया है मैं आपको जो N C F दो हज़ार पाँच का वीडियो है उसमें बता चुका हूं। यहाँ पर डायरेक्टली मैं आंसर बताऊंगा, आंसर होगा दो वर्गों में। याद रखिएगा पाठचर्या दो हज़ार दो दो हज़ार पाँच के अनुसार जो अध्यापकों के गुणों का वर्गीकरण किया गया है वो दो वर्गों में किया गया है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अध्यापक का विशेष गुण है, यहाँ पर देखिए विशेष गुण आपको बताना है, सहनशीलता है, अध्ययनशीलता है, अन्य विषयों का ज्ञान है या फिर निष्ठा है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा सहनशीलता। एक अध्यापक का जो विशेष गुण होता है वो सहनशीलता होता है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा।
अगला प्रश्न है, कक्षा शिक्षण तब अच्छा होता है जब छात्र अध्यापन के व्याख्यान को चुपचाप नोट करते रहते हैं, अनुशासित करते हैं, प्रश्न पूछते हैं या फिर मन लगाकर सुनते हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कक्षा शिक्षण तब अच्छा होता है जब छात्र मन लगाकर सुनते हैं। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, अध्यापक की सर्वाधिक उपयुक्त उपमा दी जाती है अभिभावक से, समाज सुधारक से, माली से या फिर राष्ट्रनायक से। काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर आपका होगा माली से। अध्यापक की सर्वाधिक उपयुक्त उपमा माली से दी जाती है। किससे दी जाएगी? माली से। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता है अभिव्यक्ति हेतु, समवाय हेतु, शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु या फिर रुचि हेतु। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु। याद रखिएगा, पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु होती है। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा। दल शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया है भारत में, रूस में, अमेरिका में या फिर ब्रिटेन में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, I am P प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा अमेरिका में। दल शिक्षण का सर्वप्रथम प्रयोग अमेरिका में किया गया है। अंतिम प्रश्न, जैसा कि मैंने आपको बताया टोटल सत्तर प्रश्न मिलेंगे और काफ़ी प्रश्न ऐसे हुए हैं जिसमें आपको उन वीडियो में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि नेगेटिव प्रश्न ऐसे होते हैं जो हम वन लाइनर में नहीं रख सकते, तो इसलिए आपको नए प्रश्न लगे होंगे। तो सत्तरवां प्रश्न है, बालक सर्वप्रथम मातृभाषा को सीखता है मातृ बोली के रूप में, चिल्लाने के रूप में, व्याख्यान के लिए या फिर गाने के रूप में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा मातृ बोली के रूप में। याद रखिएगा, बालक सर्वप्रथम मातृभाषा को सीखता है मातृ बोली के रूप में। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। I hope आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो आपको लाइक करना है, जो देख रहे हैं जितने भी आपके पास ग्रुप है, चाहे व्हाट्सअप हो या फिर टेलीग्राम है, उन सब पर शेयर करना है और जो भी वीडियो देख रहे हैं सभी को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तीन काम आपको जल्दी से कर लेना है। तो जल्दी से दोस्तों हम नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।